और वार्जोन से इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ रही है क्रीमिया ब्रिच पर रॉकेट से अटाक हुआ है रॉकेट से हमला हुआ है क्रीमिया ब्रिच पर तीसरी बार अटाक किया गया दोनों रॉकेट को एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया है एक बात फिर से क्रीमि गई तस्वीरें है और ये तीसरा हमला है क्रीमिया बिच पर जो कि इस वक्त टागिट किया गया क्रीमिया ब्रिच को क्रीमिया ब्रिज बहुत महत्वपूर्ण है रूस के लिए क्योंकि यहीं से ही रूस का डिस्टेंस दूर होता है वो कनेक्ट करता है और जो सबसे नस्दीक है वो है यूक्रेन यूक्रेन के बॉर्डर पर और हमाई साथ मनीश जा और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए है मनीश तीसरा हमला बताया जारा है इस हमले के बारे में इस अटाक के बारे में और क्या कुछ जानकारी हैं मिल रही बिल्कुल देखे आप तक का ये सबसे बड़ा हमला हो सकता था अगर ये काम्याब हो जाते हैं लेकिन क्रीमिया ब्रिज से मैज कुछ 100 मीटर की दूरी पर ही उसे उन दोनों रॉकेट को मिसाइल को मार गिराया गया रूसी एर डिफेंस सिस्टम की तरब से तो आप कह सकते है कि युक्रेयन की तरफ से सबसे बड़ा दुसाज किया गया अब तक जो दो हमले हुए थे क्रीमिया ब्रिज पर एक बार भी स्पोटकों से बड़ा ट्रक से ब्रिज को काफी नुकसान पहुचाए गया था दूसरी बार जो बोट किंग इस पेसल बोट वाली जो ड्रोन है उससे हमला किया गया था लेकिन इस बार सीधे मिसाइल से हमला किया गया लेकिन जैसा कि हमने बार बार दिखाया कि वहाँ पर वार्ट सिप तैना आता है वहाँ पर एर डिफेंस सिस्टम तैना आता है और उन्हीं एर डिफेंस सिस्टम की जरिये इन मिसाइलों को मार गिरा कि इंप लुट्टन्स इस युद्ध में क्या है यसे टारगेट किया जाता है कری्मिया जाता है युद्ध के मदे नज़र्ट बिलकुल देखे कुर्ज के मेन लेंडसे जोड़ने वाला ब्रिज जो कि ब्लैक सी पर 19 किलोमीटर एक लंबा पुल है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ना केवल इसका strategic महत बलकि अगर सांकेतिक महतु देखे तो ये प्रेजिडेंट पुतिन के लिए आन बान सान का सवाल है अगर कल के दिन में क्रीमिया ब्रीज को पूरी तरह छतिगरस्त किय जाता है तो आप समझे कि क्रेमलिन तब परमानु हत्यार का भी इस्तिमाल कर सकता है इतना हद तक दबाब है क्रीमिया ब्रीज को लेकर रहा है ऐसे में मिसाइल से इस पर अटेक करना ही अपने आप में इस युद्ध की सबसे बड़ी घटनाओं में से इस युद्ध की भी जाता है क्रीमिया ब्रीज